नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूँ और आइए स्टार्ट करते हैं Current Affairs की सीरीज़ को आगे बढ़ाते हुए, जिसमें हम एग्ज़ाम से रिलेटेड जो एग्ज़ाम के लिए काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण कुछ क्वेश्चन हैं उनके बारे में डिस्कस करेंगे। ये हमारी टेस्ट सीरीज़ है, एक टेस्ट सीरीज़ चलाई जा रही है हमारे चैनल पे, और ये चैनल टेस्ट सीरीज़ कोशिश की जाएगी अधिक से अधिक टेस्ट सीरीज़ को कवर कर दिया जाए आने वाले एग्ज़ाम्स के पहले। ये है पहला है हमारा S D G. S D G क्या होता है? Sustainable development goal. Sustainable development goal को अचीव करने की दिशा में स्कूल एजुकेशन गुणवत्ता में सबसे आगे कौन सा है? Sustainable development goal क्या है? Sustainable development goal 2015 में यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली में संयुक्त राष्ट्र महासभा में 17 गोल डिसाइड किए गए थे और एक एक दो हज़ार सोलह से, और ये कुछ गोल ऐसे थे जिनको 2030 तक, 2030 तक इन गोल को अचीव करने के लिए मेहनत करनी होगी कंट्रीज़ को, ये डिसाइड हुआ था और इन्हें लगभग 189 कंट्रीज़ ने एक्सेप्ट भी किया था। और इंडिया में इसकी जो Sustainable development goal है इसकी देखरेख कौन कर रहा है? इसकी निगरानी कर रहा है हमारा नीति आयोग। नीति आयोग Sustainable development goal की निगरानी कर रहा है। तो इसमें क्या है कि Sustainable development goal को अचीव करने की दिशा में स्कूल एजुकेशन, स्कूल एजुकेशन जो उसके 17 गोल हैं उनमें से एक है, उसकी गुणवत्ता में सबसे आगे कौन है? केरल। केरल इस समय सबसे आगे चल रहा है। और जो केरल आगे चल रहा है दोस्तों, नीति आयोग ने इसे मॉनिटर करने के लिए एक बेसलाइन बनाई है, बेसलाइन रिपोर्ट, जिसके तहत ये ईच एंड एवरी गोल को मॉनिटर करेगा और उसमें कितनी प्रोग्रेस हुई स्टेट्स के द्वारा, ये सब मॉनिटर करेगा और उनकी रैंकिंग डिसाइड करेगी। तो नीति आयोग ने डिसाइड किया, नीति आयोग की रैंकिंग में केरल को नंबर वन रैंक मिली है स्कूल एजुकेशन गुणवत्ता के मामले में। आइए SDG की बात आइए Sustainable development goal के बारे में, तो इसके गोल को थोड़ा विस्तृत रूप में देख लेते हैं, क्योंकि इन गोल को अचीव करने के लिए हमारी गवर्नमेंट, हमारी जो गवर्नमेंट है इंडिया की, वो काफ़ी ज़्यादा प्रयासरत है और उसने सत्रह गोल में हर एक गोल के तहत जितनी भी योजनाएं चलाई गई हैं वो योजनाएं किसी न किसी गोल के अंदर एग्जिट करती हैं। देखते हैं पहला क्या है। पहला गोल है हमारा शून्य गरीबी। इसमें क्या है? गरीबी को पूर्णतः समाप्त करना। पहला हमारा गोल क्या है? गरीबी को पूर्णतया समाप्त करना। गरीबी को 2030 तक पूर्णतः पूर्णतः समाप्त कर देना है। इसके तहत इंडिया ने कौन-कौन सी लॉन्च की हैं? इसके तहत इंडिया ने लॉन्च की है मनरेगा, नेशनल लाइवलीहुड मिशन, प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना, ये सब इसके अंदर आई है। प्रधानमंत्री जीवन सुरक्षा बीमा योजना, national social assistance programme, national social assistance programme, इस टाइप की कई विंडोज़ बनाई गई हैं, या प्रधानमंत्री जनधन योजना, ये सब चीज़ें जो बनाई गई हैं।
नंबर वन, गरीबी शून्य गरीबी के अंतर्गत आती है। दूसरा क्या किया गया है? दूसरा है भुखमरी की पूरी तरह समाप्ति करना। दूसरा भुखमरी की पूरी तरह समाप्ति करना है। इसके तहत ग्रीन रेजोल्यूशन गवर्नमेंट ने किया है, फूड सिक्योरिटी एक्ट लाई है, मिड डे मील दिया जाता है गवर्नमेंट स्कूल में, और पोषण अभियान चलाया जा रहा है। तीसरा क्या है? उत्तम स्वास्थ्य और सुरक्षा, उत्तम स्वास्थ्य और जीवन स्तर। उत्तम स्वास्थ्य और जीवन के लिए national health mission, rural urban कई टाइप के बनाए गए हैं। आयुष्मान भारत योजना करी गई है, है ना, ये इस टाइप की कई योजनाएं। चौथा क्या है? चौथा गुणवत्ता शिक्षा। गुणवत्तापूर्ण शिक्षा में, गुणवत्तापूर्ण शिक्षा में जिसके बारे में हम बात कर रहे थे, गुणवत्तापूर्ण शिक्षा केरल में, केरल ने इसने सबसे ज़्यादा गोल हासिल किए हैं, सबसे ज़्यादा आगे बढ़ा है, जिसमें Swayam portal, Swayam online portal, free learning app है, है ना। समग्र शिक्षा बाई माइग्रेन, उसके अंतर्गत सर्व शिक्षा अभियान, राष्ट्रीय माध्यमिक शिक्षा परिषद, शिक्षा अभियान, टीचर एजुकेशन, ये सब चलाई जा रही है। लैंगिक समानता, लैंगिक समानता में प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना और जेंडर बजट स्टेटमेंट आया था फ्रॉम 2005 ऑनवर्ड्स, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान चलाया, सुकन्या समृद्धि योजना चलाई जा रही है, ये लैंगिक समानता के अंतर्गत आ रहे हैं। और स्वच्छ जल, साफ पानी और स्वच्छता, इसके अंतर्गत तो हमारा सबसे इंपॉर्टेंट कौन सा आ रहा है? सबसे इंपॉर्टेंट तो ये आ रहा है स्वच्छ भारत मिशन, है ना। सातवां, सस्ती और स्वच्छ ऊर्जा। सस्ती और स्वच्छ ऊर्जा के अंतर्गत प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना आ रही है, एलपीजी कनेक्शन दिए गए हैं बीपीएल वुमेन को। दीनदयाल उपाध्याय ग्राम ज्योति योजना, सौभाग्य योजना, सौभाग्य योजना में क्या है? प्रधानमंत्री सहज घर बिजली योजना, है ना। ये सारी चीज़ें आ रही हैं हमारी सस्ती और स्वच्छ ऊर्जा में, प्रदूषण मुक्त, मुक्त ऊर्जा। आठवां क्या है? अच्छा रोजगार आर्थिक विकास। अच्छा रोजगार आर्थिक विकास में क्या है? यही startup India, make up India, skill India, प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना, है ना, प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना, और भी कई चीज़ें हैं। इंडिया ने पहल की है, इंडिया इसकी ओर अग्रसर है अचीव करने की तरफ, लेकिन कुछ चीज़ों के गोल अभी डिसाइड नहीं किए हैं। इंडिया को अभी नहीं मिल पाया है नीति आयोग को कि उसने अभी भी कोई भी क्वांटिटेटिव टारगेट कुछ चीज़ों में नहीं है। हम आगे देखेंगे। नौवां क्या है? नौवां है हमारा उद्योग नवाचार। इसके अंदर प्रधानमंत्री, प्रधानमंत्री आवास योजना, प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना, डिजिटल इंडिया, स्मार्ट सिटी, सब कुछ इसके अंतर्गत आते हैं नौवें के अंतर्गत, जिसमें है हमारा उद्योग नवाचार और बुनियादी सुविधाओं का विकास। दसवां क्या आता, क्या है? असमानता में कमी। असमानता में कमी क्या है कि इसमें, इसके तहत हमारा क्या किया गया है? प्रधानमंत्री जन धन योजना, रूरल, रूरल, रूरल और अर्बन दोनों के लिए ये मिशन है। To reduce inequality among the countries, ठीक है, यह है। फिर दीनदयाल उपाध्याय ग्रामीण कौशल्या योजना, ग्यारहवां क्या है? ग्यारहवां है टिकाऊ शहरी विकास। इसके अंदर स्मार्ट सिटी, अमृत योजना, रूर अर्बन और पीएम आवास योजना कई आ रहे हैं। इसमें क्या है? संवहनी जिम्मेदारियों के साथ उपभोग और उत्पादन करना। जिम्मे बारहवां क्या है? जिम्मेदारियों के साथ उपभोग और उत्पादन करना। इसमें क्या है कि इसमें अभी नीति आयोग ने कोई भी क्वांटिटेटिव टारगेट नहीं फिक्स किया हुआ है। प्रधानमंत्री जीवन योजना और गोवर्धन स्कीम ये चलाई जा रही हैं, लेकिन अभी इनका कोई टारगेट नहीं फिक्स हुआ है। तीसरा है हमारा जलवायु परिवर्तन और उसके प्रभावों से निपटने के लिए तत्काल कार्यवाही। इसमें क्या है? इसका भी अभी पूरा कोई क्वांटिटेटिव टारगेट डिसाइड नहीं किया है, सेट नहीं किया गया है, है ना। हाँ, national air quality monitoring programme जरूर चलाया जा रहा है। चौदहवां जलीय सुरक्षा योजना। जलीय सुरक्षा योजना में क्या है कि समुद्री संसाधनों का संरक्षण किया जा रहा है। नीति आयोग ने इसके लिए भी इसके लिए भी अभी कोई क्वांटिटेटिव टारगेट डिसाइड नहीं किया है। पंद्रहवां और सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट है हमारा स्थलीय पारिस्थितिकी। स्थलीय पारिस्थितिकी में क्या है कि स्थलीय जीवों की सुरक्षा करना। ये टारगेट जो है 2030 तक जरूर बढ़ाया जाएगा। Increase land area under forest, forest के अंदर हमारा 21.54 अभी हैं, इनको 33% तक कर देना है फॉरेस्ट, फॉरेस्ट लगा के। ठीक है, प्रोजेक्ट टाइगर और एलिफेंट चल ही रहे हैं हमारे। National mission sustainable the Himalaya ecosystem ये भी चल रहा है। सोलहवां क्या है? शांति, न्याय और सशक्त संस्थान। इसमें क्या है कि शांतिपूर्ण समावेशी, समावेशी समाज को बढ़ावा देना, सभी के लिए न्याय और पहुंच सुनिश्चित कराना, इसके लिए भी हमारा देश अग्रसर है। सातवां, सातवां है सामू-, सामूहिक साझेदारी, वैश्विक भागीदारी को जीवित रख, पुनर्जीवित रखना। इस पे भी अभी हमारा इंडिया काम कर रहा है। नीति आयोग अभी भी इसके लिए कोई भी क्वांटिटेटिव टारगेट सेट नहीं कर पाया है। देखते हैं डे बाय डे हमारा कुछ महत्वपूर्ण दिवस के बारे में देख लेते हैं। कुछ महत्वपूर्ण दिवस जो आने वाले एग्जाम्स में काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रखते हैं अपना। <clears throat> वैसे तो हर दिन कुछ न कोई ना कोई दिवस मनाया जाता है, लेकिन हम कुछ इंपॉर्टेंट जो बहुत ज़्यादा खास इंपॉर्टेंट है उनके बारे में डिस्कस कर लेंगे जो आने वाले Upsc और बीयू के एग्जाम है, क्योंकि ये एग्जाम्स इसलिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं कि जैसे अभी हमारा अंतर्राष्ट्रीय नर्स दिवस, कोविड नाइन्टीन की वजह से नर्स को वो उनकी मेंटेलिटी को उनको ट्रां उनको मोरल अप करने के लिए एक दिवस बनाया मनाया जा रहा है। 12 मई 2020 को मनाया गया है अंतर्राष्ट्रीय नर्स दिवस। ठीक है दोस्तों, अंतर्राष्ट्रीय नर्स दिवस कब मनाया जाता है? 12 मई को। और इसका, इसकी थीम क्या थी? A voice to lead nursing the world to health. इसकी थीम क्या है? A voice to lead nursing the world to health. ठीक है, विश्व आर्द्रभूमि दिवस मनाया जा रहा है। विश्व आर्द्रभूमि दिवस ये इसके अंतर्गत हमारी रामसर साइट्स कुछ विकसित की गई हैं, तो ये भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। ग्लोबल वार्मिंग से रिलेटेड है, ग्लोबल वार्मिंग से रिलेटेड ये 2 फरवरी 2020 को मनाया जाता है।
विश्व आर्द्रभूमि दिवस, विश्व कैंसर दिवस। कैंसर काफ़ी ज़्यादा इस बार हमारे बॉलीवुड में काफ़ी ज़्यादा इफेक्ट कर गया है और इसकी वजह से कई बॉलीवुड नेताओं की भी जान जोखिम में आई है। और फोर फरवरी 2020, फोर फरवरी 2020 को विश्व कैंसर दिवस मनाया गया है। इसकी थीम क्या है? I am and I will, I am and I will. अंतर्राष्ट्रीय ट्रांसजेंडर दिवस, अंतर्राष्ट्रीय ट्रांसजेंडर, ट्रांसजेंडर को लेके सुप्रीम कोर्ट ने बहुत ज़्यादा नए नियम बनाए हैं, इसलिए ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि ट्रांसजेंडर को भी गवर्नमेंट नौकरी में बराबर का हकदार बनाया गया है। अभी सुप्रीम कोर्ट ने ट्रांसजेंडर्स को लेके सारे आदेश दिए हैं, उनको भी समाज में बराबर का दर्जा दिया जाएगा। 31 मार्च 2020 को ट्रांस, अंतर्राष्ट्रीय ट्रांसजेंडर दिवस मनाया जाता है। अंतर्राष्ट्रीय ट्रांसजेंडर दिवस, इसकी थीम क्या है? मोर देन विजिबिलिटी। अंतर्राष्ट्रीय ट्रांसजेंडर दिवस की थीम क्या है? मोर देन विजिबिलिटी। विश्व बौद्धिक संपदा दिवस, विश्व बौद्धिक संपदा दिवस कब मनाया जा रहा है? 26 अप्रैल 2020 को। 26 अप्रैल 2020 को। यही है world intellectual property rights day. World intellectual property rights, rights day वैद्य विश्व बौद्धिक संपदा दिवस कब मनाया जा रहा है? बीस अप्रैल, बीस अप-, छब्बीस अप्रैल को, सॉरी छब्बीस अप्रैल को मनाया जाता है। ये चीज़ें हम ध्यान रखेंगे क्योंकि इनमें से कोई ना कोई डेट जरूर पूछ लिया जाएगा एग्जाम में। ये चीज़ें इस बार ये डेट ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। विश्व प्रवासी पक्षी दिवस कब मनाया जा रहा है? 9 मई को। विश्व प्रवासी पक्षी दिवस 9 मई को मनाया जा रहा है। अगला देखते हैं सासाकावा पुरस्कार। सासाकावा पुरस्कार, कुछ पुरस्कार से रिलेटेड क्वेश्चन जरूर आते हैं। पिछली बार यूपीपीसीएस में मैन बुकर प्राइज और बुकर प्राइज को लेके काफ़ी कंफ्यूजन हो गया था। सासाकावा पुरस्कार क्या है? सासाकावा पुरस्कार दिया जाता है किस लिए? ये आपदा प्रबंधन पुरस्कार है, डिजास्टर मैनेजमेंट। डिजास्टर मैनेजमेंट को लेके UN, United Nation disaster risk reduction, ये एक संस्था है, इसके द्वारा दिया जाता है। ये डिजास्टर मैनेजमेंट का सबसे बड़ा पुरस्कार है। अभी हाल में किसको मिला है? प्रमोद कुमार मिश्रा को। ये इंडियन ओरिजिन के व्यक्ति हैं, इसलिए ये क्वेश्चन ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है कि प्रमोद कुमार मिश्र जो हमारे इंडियन ओरिजिन के हैं, इनको ये पुरस्कार दिया है United Nation disaster disaster risk reduction संस्था ने। ये यूएन की संस्था है यूनाइटेड नेशन की। सासाकावा पुरस्कार ये हम याद रखेंगे। विश्व आर्थिक मंच की प-, अ, फि-, अ, पचासवीं बैठक कहाँ हुई है? दावोस में हुई है विश्व आर्थिक मंच की पचासवीं बैठक। विश्व आर्थिक मंच की पचासवीं बैठक कहाँ हुई है? दावोस में, World economic foram. इसमें दावोस कहाँ है? दावोस है हमारा स्विट्जरलैंड में। दावोस हमारा है स्विट्जरलैंड में। और स्विट्जरलैंड को लेके स्विट्जरलैंड जो है ये क्या करता है? विश्व आर्थिक मंच ये एक पुरस्कार भी प्रोवाइड करता है जिसे क्रिस्टल अवार्ड कहते, कहते हैं। क्रिस्टल अवार्ड, क्रिस्टल अवार्ड क्या किया गया है कि क्या होता है कि दीपिका पादुकोण को दिया जाता है।
दीपिका पादुकोण को दिया जा, दिया गया है इस बार। इस बार का क्रिस्टल अवार्ड किसको दिया जाता है? दीपिका पादुकोण को। ठीक है, अगला देखते हैं एबल प्राइज। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन जाता है एबल प्राइज का। एबल प्राइज क्या है? Able prize, Abel prize math को लेके नॉर्वे द्वारा दिए जाने वाला, नॉर्वे द्वारा दिए जाने वाला मैथ को लेके सबसे बड़ा प्राइज है एबल प्राइज। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है इस, इस बार के एग्जाम के लिए। नॉर्वे द्वारा दिया जाने वाला मैथ का सबसे बड़ा प्राइज है एबल प्राइज। ये किसे मिला है इस बार? ये इस बार दो लोगों को मिला है। किसको किसको? केलन, केरन उल्लान बेक, इनको मिला था 2019 में, इनको मिल चुका है केरन उल्लान बेक को 2019 में। और ग्रिगोरी मार्गोलियस, इनको 2020 में मिला है। रॉबर्ट, इनको भी मिल चुका है 2018 में, और इनको मिला है 2020 में। तो हिलनी, इसके दो ऑप्शन सही हैं, तीसरा चौथा, हिलेन फ्रस्टेनबर्ग 2020 में और ग्रेगोरी मार्गुलियस। नाम थोड़े से टफ हैं बट इनको याद करना जरूरी है क्योंकि एबल प्राइज चांसेस हैं 99% कि पूछा जा सकता है। भारत रत्न हाल फिलहाल में ही तीन लोगों को दिया गया है इंडिया में। भारत रत्न भारत का सबसे बड़ा सम्माननीय पुरस्कार है भारत रत्न। ये किस तीन, किन तीन व्यक्तियों को दिया दिया गया है? पहले हमारे फॉर्मर राष्ट्रपति रह चुके हैं प्रणब मुखर्जी, प्रणब मुखर्जी जी को दिया गया है। दूसरा दिया गया है हमारा भूपेन हजारिका को। भूपेन हजारिका, भूपेन हजारिका नाम काफ़ी ज़्यादा फेमस है क्योंकि इससे आसाम में एक पुल भी बनाया गया है, Bhupen Hazarika bill bridge, sorry Bhupen Hazarika bridge भी बनाया गया है। ये काफ़ी फेमस हस्ती हो जाते हैं। सबसे लंबा पुल ब्रह्मपुत्र नदी पर काफ़ी बनाया गया है भूपेन हजारिका ब्रिज के नाम से। तो ये ब्रिज का भी ध्यान रखेंगे, भूपेन हजारिका ब्रिज भी है जो हमारा काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। और तीसरा, तीसरा कौन है? नाना मुखर्जी, नानाजी मुखर्जी को, नानाजी मुखर्जी को दिया गया है। ठीक है दोस्तों, ये थे कुछ इंपॉर्टेंट प्राइज। और ग्लोबल लीडरशिप अवार्ड एक बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण अवार्ड है, ग्लोबल लीडरशिप अवार्ड। ये दो व्यक्तियों को हाल फिलहाल में ही दिया गया है ग्लोबल लीडरशिप अवार्ड। पहला तो है सुंदर पिचाई, सुंदर पिचाई, सुंदर पिचाई कौन है दोस्तों? गूगल के सीईओ हैं सुंदर पिचाई। ठीक है, क्लियर कर लीजिएगा, सुंदर पिचाई नाम है इनका, सुंदर पिचाई गूगल के सीईओ हैं, इनको दिया गया है ग्लोबल लीडरशिप अवार्ड। ठीक है, और दूसरा किसको दिया गया है? दूसरा दिया गया है एडिना, एडिना फ्रीडमन को, इडीना फ्रीडमैन कौन है? ये New York New York stock exchange की प्रेसिडेंट हैं, न्यूयॉर्क स्टॉक एक्सचेंज की प्रेसिडेंट हैं। ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। दो चीजें हैं ग्लोबल लीडरशिप अवार्ड में, सुंदर पिचाई को दिया गया है और एडिना फ्रीडमैन को दिया गया है। Adena Friedman New York stock exchange की प्रेसिडेंट हैं, सुंदर पिचाई गूगल के सीईओ हैं। तो ये थे दोस्तों कुछ महत्वपूर्ण इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की सीरीज जिनको आप प्रैक्टिस में रखिए। आगे भी क्वेश्चन सीरीज आती रहेंगी। Blog and zeal चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।